सब्सक्राइब कीजिए Govt Employees News चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Employees News YouTube channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि क्या 1 जनवरी 2004 के बाद में सरकारी नौकरी ज्वाइन करने वाले केंद्रीय कर्मचारियों को purani pension scheme ka labh मिलेगा या नहीं। दोस्तों, इसके संबंध में लोकसभा में एक प्रश्न पूछा गया था और उसके जवाब में department of pension and pensioners welfare के द्वारा क्या जवाब दिया गया, इसके बारे में हम इस वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो दोस्तों, इसमें चार मंत्रियों ने मिलकर ये प्रश्न पूछा गया था कि क्या प्रधानमंत्री जी यह बताने की कृपा करेंगे कि क्या सरकार के पास में पुरानी जो न्यू पेंशन स्कीम है उसको ख़त्म करके purani pension scheme लागू करने के संबंध में रिक्वेस्ट मिली हैं, और यदि मिली है तो सरकार के का क्या उस पर एक्शन रहा है। उसके बाद में क्या सरकार के पास में ऐसा कोई प्रपोजल है कि जिससे purani pension scheme को दोबारा लागू किया जा सके और न्यू पेंशन स्कीम को ख़त्म किया, किया जा सके, और यदि ऐसा है सरकार के पास में कोई प्रस्ताव तो कब तक ये लागू हो जाएगी और कब तक सरकार इस पर फाइनल अपना निर्णय लेगी, और क्या सरकार ये बताने की कृपा करेगी कि जो एनपीएस है, न्यू पेंशन सिस्टम जो है, वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है सरकारी कर्मचारियों के लिए, तो उसके संबंध में डिटेल्स। तो इसका सबसे पहले जवाब दिया था उन्होंने, जो क्योंकि पांच यहाँ पे प्रश्न पूछे गए थे तो उसमें ए से लेकर डी तक जो प्रश्न है उनके जवाब में मंत्रालय की तरफ से यह स्पष्ट किया गया कि सरकार को बहुत सारी जो रिप्रेजेंटेशंस हैं वो मिल रही हैं पुरानी यानी purani pension scheme लागू करने की, और लेकिन सरकार के पास में ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है जिससे न्यू पेंशन स्कीम को ख़त्म किया जाए और purani pension scheme को 1 जनवरी 2004 के बाद में सरकारी नौकरी ज्वाइन करने वाले कर्मचारियों के लिए लागू किया जाए। तो दोस्तों, इसमें इन्होंने यहाँ पे सीधा क्लियर कर दिया है कि there is no proposal to replace the NPS with old pension scheme in respect of central government employees recruited on और आफ्टर 1/1/2004। तो यहाँ पे क्लियर कर दिया लोकसभा में भी कि सरकार के पास में ऐसा कोई प्रस्ताव लंबित नहीं है जिससे न्यू पेंशन स्कीम को ख़त्म किया जाए और purani pension scheme ka labh दिया जाए 1 जनवरी 2004 के बाद में सरकारी नौकरी ज्वाइन करने वाले कर्मचारियों के लिए। उसके बाद में दोस्तों इन्होंने जो नेशनल पेंशन सिस्टम या new pension system, new pension scheme जो भी आप बोल सकते हैं एनपीएस, उसके बहुत सारे इन्होंने यहाँ पे फ़ायदे गिनाए हैं। हालांकि इनके अनुसार एनपीएस में काफ़ी फ़ायदा उन्होंने बताया, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें आपका सारा जो पैसा है वो म्यूचुअल फंड्स में बोलें या फिर यहाँ पे जो शेयर मार्केट में लगाया जाता है उसके बाद में ही आपको क्या रिटर्न मिलेगा, आपका कितना पेंशन रहेगा रिटायरमेंट के टाइम पर, वो यहाँ पर इन्होंने बताया है। तो इसमें सरकार की तरफ से तो जो एनपीएस है उसको ज़्यादा फ़ायदेमंद बताया गया है केंद्रीय कर्मचारियों के लिए, क्योंकि इसमें उन्होंने बोला है कि आपको इसमें टैक्स का फ़ायदा भी मिलता है और 25 परसेंट आपके द्वारा जमा की गई राशि को रिटायरमेंट से पहले निकाल भी सकते हैं, ऐसे करके। लेकिन दोस्तों फाइनल सभी बातों का एक यहाँ पे मेन मकसद है कि एनपीएस को सरकार ख़त्म नहीं करेगी और सभी जो कर्मचारी हैं सिर्फ डिफेंस को छोड़कर उन्हें एनपीएस का ही लाभ दिया जाएगा, पुरानी पेंशन का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद और सरकारी कर्मचारी एवं पेंशन भोगियों से जुड़ी हुई हर एक ताज़ा खबर को सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।